सब्सक्राइब करें Jyotish SPS चैनल को और बेल को दबाइए हमारी video सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। तो हमारे पास डेली बहुत सारी हाथ की फोटोज आती हैं। किसी हाथ में heart line नज़र आती है, जैसे कि आप इस हाथ में भी देख पा रहे हैं, पर किसी हाथ में नज़र नहीं आती है, जैसे कि आप इस हाथ में भी देख सकते हैं। तो जिनके हाथ में नज़र नहीं आती है तो उन सभी का सवाल रहता है कि हमारे हाथ में ह्रदय रेखा नज़र नहीं आ रही है तो इसके पीछे का मतलब क्या है और ह्रदय रेखा से मिलने वाले फ़ायदे हमें प्राप्त होंगे या नहीं होंगे। तो चिंता मुक्त हो जाइए, क्योंकि आपको इन्हीं सभी सवालों का जवाब मिलेगा इस video में। अगर आप भी जानना चाहते हैं तो इस video के आखिर तक बने रहिएगा, मिलेगी प्रॉपर जानकारी। शुरुआत करेंगे आपके एक लाइक के साथ। आपका ज़्यादा समय नहीं लेते हैं, आइए शुरू करते हैं। शुरुआत करने से पहले जैसे कि आपको हर video में बताते हैं कि अगर आप लड़के हैं तो अपने राइट हैंड में, अगर लड़की हैं तो अपने लेफ्ट हैंड में इस जानकारी को देखिएगा। और इसी के साथ अगर आप चाहते हैं हमसे पर्सनली बात करना तो लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में हमारे Instagram और Twitter अकाउंट का, जाकर आप दोनों अकाउंट्स पे फॉलो कीजिए, जो भी पूछना चाहते हैं पूछ सकते हैं। तो जैसे कि आप इस हाथ में देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर जो हमें heart line नजर आ रही है वो कुछ इस प्रकार से बनी हुई है और गुरु पर्वत तक जा रही है। गुरु पर्वत जो बनता है इंडेक्स फिंगर के नीचे यहाँ पर, और इसे बृहस्पति पर्वत भी कह देते हैं। और आपको बता दें दोस्तों कि अगर इस प्रकार से आपके हाथ में भी heart line गुरु पर्वत तक जाती है तो ये आपके love marriage के चांसेस को बढ़ा देती है। और अगर आपने हमारे पहले की वीडियोस देखी हैं तो आप इसके बारे में भली भांति जानते होंगे, बट अगर आप नहीं जानते तो आपको शॉर्ट में बता देते हैं दोस्तों कि अगर इस प्रकार से heart line आपके हाथ में दोष मुक्त है, मतलब कि बीच में से टूटी हुई नहीं है, या फिर ये कहिए कि किसी प्रकार का कोई गैप नहीं है, तो आपको बता दें कि यहाँ पर आपके मन चाहे जीवन साथी से विवाह होने के आपके योग बढ़ जाते हैं। और शायद अभी तक आपने नोटिस नहीं किया होगा दोस्तों कि इस हाथ में जो heart line है वो आगे जाके दो मुखी बन जाती है, मतलब कि इस प्रकार से दो मुख इसमें से निकल रहे हैं और यहाँ पर इंग्लिश का लेटर वाई बन रहा है। पर इसे कहते हैं दोस्तों hastrekha की भाषा में विष्णु का निशान। और जिनके हाथ में विष्णु का निशान होता है तो देखा गया है कि इनके जीवन में कम उम्र में ही बड़ी सफलता का योग बनता है। कहने का भाव ये है कि ये अपने जीवन काल में कम उम्र में ही बड़ी कामयाबी हासिल कर लेते हैं। और ज़्यादातर तो ये देखने को मिलता है कि इनके परिवार में पहले से चलता आ रहा बिजनेस ये आगे बढ़ाते हैं, जिसमें इनको ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ती है, क्योंकि अगर आप कोई नया कार्य शुरू करेंगे तो उसको ज़ीरो से शुरू करके आगे ले जाना पड़ता है और ख़ुद से उसको बनाना पड़ता है। पर इस केस में जिनके हाथ में विष्णु का निशान बनता है तो ये पहले से चलते आ रहे अपने परिवार में ही कार्य को आगे बढ़ाते हैं और उसे बड़ी सफलता तक लेके जाते हैं।
तो दोस्तों, अब तक जो भी आपको बातें बताई ये इसलिए बताई हैं ताकि आपको पता चले कि heart line के पीछे का रहस्य क्या है और ये क्या विशेषता रखती है आपके जीवन में। अब जिनके हाथ में heart line नहीं होती है, जैसे कि आप इस हाथ में देख सकते हैं, तो इसके पीछे का क्या मतलब है? क्या आपको फ़ायदा नहीं मिलेगा heart line से होने वाले विशेषताओं का? तो आपको बताना चाहेंगे दोस्तों कि अगर आपके हाथ में इस प्रकार से एक रेखा बनी हुई है और सीधी रेखा है, मतलब कि एक पॉइंट से शुरू होकर दूसरे पॉइंट तक जा रही है, तो दोस्तों इसे कहते हैं simian line. इनकेस अगर आपको नहीं पता था तो इसे अच्छे से जान लीजिए कि ये है एक simian line जिसमें दो रेखाएं मर्ज होती हैं, मतलब कि आपकी heart line और mind line, जिसे ह्रदय रेखा और मस्तिष्क रेखा कह देते हैं, तो ये दोनों रेखाएं एक साथ मिलके चलती हैं। तो अगर आपको कोई ये कहता है कि आपके हाथ में heart line ही नहीं है तो ये गलत बात है दोस्तों, आप इसे सिरे से खारिज कर सकते हैं, क्योंकि heart line हर किसी के हाथ में होती ही है। अब चाहे छोटी है या बड़ी है या अलग है या फिर मर्ज होके चली है आपके हाथ में, तो दोस्तों आपके हाथ में heart line simian line के रूप में हमें नज़र आती है। तो इसका क्या मतलब होता है, इसके पीछे का रहस्य क्या है? तो दोस्तों अगर आपके हाथ में भी इस प्रकार से एक simian line बनी हुई है तो आपको बताना चाहेंगे कि इसका एक नेगेटिव पॉइंट है और एक पॉजिटिव पॉइंट है। पर पहले बात करेंगे पॉजिटिव पॉइंट के बारे में। देखिए दोस्तों, पॉजिटिव पॉइंट ये है कि इनके जीवन में इनको मनचाहा कार्य करने का मौका मिलता है। मतलब कि अगर आपके अंदर कोई टैलेंट है या स्किल है और आप उसके दम पे आगे बढ़ना चाहते हैं और अपनी कला को दिखाना चाहते हैं और उसे अपने पैशन को प्रोफेशन में बदलना चाहते हैं, तो इसका भी मौका आपको अवश्य ही मिलता है। और ये मौका बहुत कम लोगों को मिलता है दोस्तों, वरना लोग मजबूरी में जो भी कार्य करते हैं तो उनको पसंद नहीं होता है, बट उन्हें करना पड़ता है। अब हो सकता है कि आपके पास फाइनेंशियल सपोर्ट ना हो, मतलब कि आपके पास पैसा इतना नहीं है कि आप अपने खुद के दम पे आगे बढ़ पाएँ, तो आपको ये रिकमेंड करेंगे कि आप शुरुआती समय में अपनी कोई भी जॉब आप जो भी कर रहे हैं उसे करते रहिए, पर साइड में आप अपने इस कला पे भी ध्यान दीजिए, इसके बारे में अच्छे से सीखिए और जब आपको लगे कि आपके पास पूर्ण रूप से तजुर्बा आ चुका है तब आगे कदम बढ़ाइएगा। और जब आपको अपने मनपसंद कार्य में रिस्पॉन्स मिलने लग जाए, आपको फ़ायदा मिलने लग जाए, तो आप इसे फुल टाइम कर सकते हैं और आगे भी बढ़ा सकते हैं। पर अभी आपके मन में सवाल होगा कि ये सफलता पाने का मौका कितनी उम्र में मिलेगा। तो दोस्तों देखिए, अगर आपके हाथ में भी इस प्रकार से अगर simian line बनी हुई है तो आपके जीवन में ज़्यादातर देखने को मिलता है कि 30 साल की उम्र से पहले मौका आ जाता है। बट आपको मौका नहीं चूकना है, क्योंकि ये मौके बार-बार नहीं आते हैं और अगर आपने मौका संभाल लिया तो सक्सेस भी ज़रूर मिलेगी।
तो दोस्तों ये तो बातें हो गई पॉजिटिव पॉइंट्स की। अब हम जानेंगे कुछ नेगेटिव पॉइंट्स के बारे में। तो जिनके हाथ में इस प्रकार से एक simian line होती है तो इनका स्वभाव आड़े आ जाता है। कहने का भाव ये है कि ये शॉर्ट टेम्पर वाले होते हैं, जल्द ही गुस्सा इनको आ जाता है। अब यहाँ इनके जीवन में कन्फ्यूज़न भी रहती है करियर के रिलेटेड, क्योंकि ये किसी कार्य को डिसाइड नहीं कर पाते हैं, जिस वजह से इनके दिमाग में उलझन चलती रहती है और जो ये कार्य कर रहे होते हैं तो उसमें इनको सेटिस्फैक्शन नहीं मिल पाती है, क्योंकि जितना ये मेहनत करते हैं उतना इनको फल नहीं मिल पाता है। और कोई भी कार्य अगर ये लॉन्ग टर्म के लिए करने की सोचें तो शुरुआती समय में तो इनके अंदर पूरा हौसला होता है, पर आगे चलकर इनका मन डाइवर्ट हो जाता है और कार्य को बीच में ही छोड़ देते हैं और फिर नए कार्य को शुरू करने के चक्कर में इनको और भी ज़्यादा समय लग जाता है। अब जान लेते हैं लव लाइफ के बारे में। तो हमारे पास जितनी भी हाथ की फ़ोटोज़ आती हैं उनमें से जिनके हाथ में simian line होती है तो उनका ज़्यादातर यही सवाल होता है कि हमारे हाथ में ह्रदय रेखा नहीं है तो हम कैसे पता करें कि लव लाइफ हमारी कैसी होगी या फिर हमारी love marriage होगी या नहीं होगी। तो दोस्तों अगर आपके हाथ में भी इस प्रकार से एक simian line है तो बताना चाहेंगे कि इन लोगों के जीवन में arrange marriage के योग हमें ज़्यादा नज़र आते हैं, क्योंकि दोस्तों इनका फ्रेंड सर्कल छोटा होता है, इनकी नेचर की वजह से दोस्त मित्र भी बहुत कम होते हैं और जिनको ये पसंद करते हैं तो उनसे अपनी बात कहने में झिझक महसूस करते हैं। और ऊपर से दोस्तों यहाँ पर जो heart line है वो सीधी जा रही है mind line के साथ, मतलब कि अगर आपके हाथ में heart line गुरु पर्वत तक नहीं जाती है दोस्तों तो ये आपके love marriage के चांसेस को कम कर देती है। तो यहाँ पर हमें सीधा सीधा संकेत मिल जाता है arrange marriage का। तो दोस्तों ये थी कुछ खास जानकारियाँ जहां पर आपको बताया कि अगर आपके हाथ में heart line नहीं है और एक simian line बनी हुई है तो इसके पीछे का क्या रहस्य होता है। आई होप कि आपके सभी डाउट्स यहां पर क्लियर हो गए होंगे, बट अगर अभी भी मन में कोई सवाल रह गया हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आगे आप किस टॉपिक के ऊपर video देखना चाहते हैं तो वो भी आप हमें सजेस्ट कर सकते हैं। पर एक ज़रूरी बात जो आपको हमेशा याद रखनी है कि palmistry हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नहीं होती है। मानने वाले मानते हैं, इसके अकॉर्डिंग ही आगे कदम बढ़ाते हैं, बट अगर आपको इन समय विश्वास नहीं है तो आप अपना विचार हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और ये video पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ सोशल मीडिया पर। और अगर आप हमारे channel पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें नेक्स्ट video के अपडेट के लिए। मैं आपसे मिलूंगा एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक मुझे इजाजत दीजिएगा। नमस्कार।